हाय फ्रेंड्स, आज हम कम समय में मज़ेदार Chicken Gravy बनाएंगे। स्टार्ट करने से पहले सभी मदर्स को मेरी तरफ से हैप्पी मदर्स डे। हम स्टार्ट करते हैं स्वादिष्ट रेसिपी के लिए। मैंने हाफ के जी चिकन लिया है, उसमें थ्री टेबल स्पून कर्ड और two tablespoon ginger garlic green mirchi paste बना के डाला है। आपको उसको अच्छे से मिक्स करना है और सेट करके Closed Lid पे आपको हाफ आवर तक Marinate करना है। Marinate होने तक आपको ऑनियंस और टमाटोज़ चॉप करना है और आप बाकी की रेसिपी स्टार्ट कर सकते हो। आपको पहले ऑयल हीट करना है और two medium sized chopped onion डालने हैं और उसको हल्का सा Golden brown होने तक कुक करना है। फिर कुक हो जाने के बाद आपको उसको साइड में निकालना है और ठंडा होने तक रुकना है और उसके बाद आपको उसका एक पेस्ट बनाना है। आप देख सकते हो वीडियो में मैंने कैसे पेस्ट बनाया है। आपको पेस्ट में पानी ऐड नहीं करना है। हम मसाला कुक करना स्टार्ट करेंगे। आपको चार स्मॉल लेडल ऑयल लेना है या फिर आपके रिक्वायरमेंट अकॉर्डिंग। फिर उसमें दो से चार Tej Patta और Elaichi डालनी है। उसके बाद टू फाइनली चॉप्ड Tomatoes, उसको आपको अच्छे से मिक्स करना है और हल्का सा कुक करना है। कुक होते होते आपको उसमें चार पूरी green mirchi डालनी है। उसको आपको green mirchi को कट नहीं करना है, ऐसे ही फुल डालना है। उसको हल्का सा कुक करके आपको Onion paste डालना है। Onion paste डाल के आपको अच्छे से मिक्स करना है और स्पाइसेस डालना स्टार्ट कीजिए। दो tbsp redmirchi powder, one tablespoon turmeric powder, one tablespoon garam masala powder, one tablespoon dhaniya powder, one tablespoon Everest chicken masala powder. उसको आपको अच्छे से मिक्स करना है और ऑनियन के ग्राइंडर container में आपको थोड़ा सा पानी लेके वो मसाला में डालना है और उसको दो से तीन मिनट तक Closed Lid पे कुक कीजिए ताकि वो मसाला अच्छे से कुक हो जाए जल्दी। उसके बाद आपको marinated chicken डालना है। उसको आपको अच्छे से मिक्स और set करना है वो मसाला में। फिर आपको one tablespoon Kashmiri red chilli powder डालना है।
वो मिक्स करने के बाद आपको फाइव मिनट्स तक Close Lid पे रखना है और फाइव मिनट्स के बाद ओपन करना है और सॉल्ट आपके टेस्ट अकॉर्डिंग डालना है। उसको अच्छे से मिक्स करके आप Close Lid पे 15 मिनट्स तक आपको कुक करना है ताकि वो अच्छे से कुक हो जाए। 15 मिनट्स के बाद मैंने ओपन किया है और आपकी स्वादिष्ट Chicken Gravy रेडी है खाने के लिए। इसका बहुत ही माउथ वाटरिंग स्मेल आ रहा है। आप भी इस रेसिपी को अपने घर में बनाइए और इस डिलीशियस Chicken Gravy का टेस्ट कीजिए। इसको आप कोरिएंडर लीफ से गार्निश कीजिए और आपकी Chicken Gravy रेडी है सर्व करने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसे ही इजी टू कुक रेसिपीज़ के लिए। Thank you.